हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप क्लोनिंग वाहक किसे कहते हैं और इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसके बारे में हम आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे और लिखना भी बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। तो हेडिंग डालेंगे क्लोनिंग वाहक, इसमें लिखेंगे डीएनए के वे अणु जो किसी वाहक द्वारा लाए जाते हैं और मूल डीएनए में प्रतिस्थापित किए जाते हैं, विजातीय डीएनए कहलाते हैं। विजातीय अणु लाने वाले वाहक कहलाते हैं। ये कई प्रकार के होते हैं। यानी क्लोनिंग वाहक में आपको लिखना है डीएनए के वे अणु जो किसी वाहक द्वारा लाए जाते हैं और मूल डीएनए में प्रतिस्थापित किए जाते हैं, विजातीय डीएनए कहलाते हैं। विजातीय अणु लाने वाले वाहक कहलाते हैं। ये कई प्रकार के होते हैं। अब अगले डालेंगे क्लोनिंग संवाहक की विशेषताएं। इसमें लिखेंगे नंबर एक, जीवाणु में पाया जाता है। नंबर दो, अतिरिक्त गुणसूत्रीय पदार्थ पाए जाते हैं। नंबर तीन, यह द्विसूत्रीय पदार्थ पाए जाते हैं। नंबर चार, इसमें प्राकृतिक का गुण होता है। अब नई लाइन से लिखेंगे प्लाज्मिड्स जीवाणुओं में गुणसूत्र के अतिरिक्त पाया जाने वाला डीएनए का अणु है जो स्वतंत्र रूप से प्रतिकृत तथा स्थानांतरित हो सकता है। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप क्लोनिंग वाहक किसे कहते हैं और इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसके बारे में हमने आपको लिखकर समझाया कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। तो बच्चों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।